आज हम Level-03 पढ़ेंगे। चलिए आज Level-03 स्टार्ट करते हैं। चलिए हिंदी वर्णमाला का Level-03। चलिए संयुक्त व्यंजन कौन सा है? संयुक्त व्यंजन इसमें क्या होगा? ज्ञ होगा। ठीक है, अब देखिए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। देखिए संयुक्त व्यंजन हिंदी वर्णमाला में कुल संख्या चार है। संयुक्त व्यंजनों की संख्या चार है, याद रखिएगा। पहला छ हो गया, त्र हो गया, ज्ञ हो गया और श हो गया। इनको तोड़ के बनाया गया। छ और श, पहले हमको ये याद रखना है, क और श याद रखिए। इसीलिए त और र याद रखिए, त्र हो जाएगा। ज और ञ याद रखिए, ज्ञ हो जाएगा। श और र याद रखिए, श्र हो जाएगा। ठीक है, ये दूसरा वाला वर्ड मिल के बनते हैं। ठीक है, क और श मिलेगा तो छ हो जाएगा, और त और र मिलेगा त्र हो जाएगा, ज और य मिलेगा तो ज्ञ हो जाएगा, स और र मिलेगा तो स्र हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है? दंत, त, थ, द। देखिए, हम्म, देखिए निम्नलिखित में कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है? दांत से नहीं, मतलब दांत में लगी हुई ध्वनि नहीं आती है, तो ट नहीं है। परिभाषा में वर्ण जिसका उच्चारण दांतों की सहायता से होता है वो दंत्य ध्वनियाँ कहलाती हैं। और ट क्या है? मूर्धन्य है। ट, ठ, ड, ढ, ठीक है, क्या है? मूर्धन्य। तो देखिए त, थ, द, ध, न, ल, स, एक्स्ट्रा में ल और स है, ये क्या है? दंत ध्वनियाँ है। तो इसमें ये सब क्या है? ये नहीं पूछा है, तो ट नहीं है, बाकी ये त, द, न, ये सब क्या है? दंत ध्वनियाँ। चलिए आगे चलते हैं। जिन, जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं? अकारांत, अकारांत कहते हैं। ठीक है, या अकारांत बोलते हैं। चलिए व्याख्या देखते हैं इसकी। जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें अकारांत कहते हैं। अनुस्वार एक, अ, व्यंजन ध्वनि है जो तत्सम शब्दों में प्रयुक्त होती है। अंग अह योगवाह ध्वनियाँ हैं। य र ल व अंतस्थ ध्वनियाँ। अब देखिए अंग और अह यहाँ ध्यान दीजिएगा, अयोगवाह ध्वनियाँ है। य र ल व अंतस्य व्यंजन है, अंतस्य व्यंजन पूछेगा क्वेश्चन, ठीक है, अंतस्य व्यंजन। और जिसके अंत में अ आता है उसे अकारांत कहते हैं। ठीक है, अनुस्वार एक ध्वनि है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। छ वर्ण किसके योग से, अभी बताया ना छ किससे बना है, छ इससे बना है। देखिए क और श से बना है। ठीक है, क और श से छ बना है। जिन व्यंजनों के उच्चारण में अन्य व्यंजनों की सहायता ली जाती है उसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं। याद रखिएगा ये संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं? जी, जिन व्यंजनों के उच्चारण में अन्य व्यंजनों की सहायता ली जाती है उसे संयुक्त व्यंजन या संयुक्त व्यंजन कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं। सब डेफिनेशन है, सही तैयार रखिएगा, बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है कभी। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या बताए थे ना, हिंदी वर्णमाला में कितने होते हैं? तेरह होते हैं।
ठीक है, ग्यारह होते हैं, सॉरी सॉरी सॉरी, कितने होते हैं? हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी होती है? ग्यारह होती है, याद रखिएगा, सॉरी। और वर्णों की संख्या कितनी होती है टोटल? बावन होती है। संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं? चार होते हैं, ठीक है। और क्या बताए थे? योगवाह कितने होते हैं? दो होते हैं। अंतस्थ व्यंजन कितने होते हैं? चार होते हैं। संघर्षी व्यंजन कितने होते हैं? चार होते हैं, ठीक है। चलिए, तैंतीस क्या होता है? व्यंजनों की संख्या तैंतीस होती है, स्वरों की संख्या ग्यारह होती है, टोटल बावन होते हैं, ठीक है। चलिए आगे, निम्नलिखित कौन सा स्वर नहीं है? स्वर नहीं होगा तो यानी वो व्यंजन होगा, तो ये यहाँ, ठीक है। बाकी स्वर तो आप जानते ही क्या क्या होता है, अ आ इ ई उ ऊ री ए ए ओ औ स्वर हैं, बाकी सभी व्यंजन होते हैं। यहाँ क्या है? व्यंजन है। छ वर्ग का पंचमा अक्षर है, ये तो सब जानते हैं। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन ट वर्ग नहीं है? अब तो ट वर्ग में क्या नहीं होगा? ट ठ ड ढ अ यानी घ नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए ट वर्ग का नहीं है, ट वर्ग घ किसका है? घ तो क वर्ग का है, ठीक है, तो ट वर्ग में घ नहीं होगा। चलिए आगे देखते हैं। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या पूछा है, तो कितने बताए थे? तैंतीस बताए थे, याद रखिएगा। वर्णमाला कहते हैं जिसमें अड़तालीस वर्ण होते हैं और ग्यारह स्वर होते हैं, ठीक है। व्यंजनों की संख्या तैंतीस होती है, कुल व्यंजन पैंतीस होते हैं, दो उत्क्षिप्त व्यंजन है, दो अयोगवाह है। चलिए तैंतीस याद रखिए। कौन सा पश्च स्वर है? पश्च, ठीक है, आ होगा। देखिए पश्च स्वर जिन स्वरों के जिन स्वरों के उच्चारण में जिह्वा का पिछला भाग सक्रिय रहता है उसे पश्च स्वर कहते हैं, जिसका जिस जिह्वा का पश्च स्वर कहते हैं, जैसे आ उ उ, ये याद रखिएगा, ओ औ आ, आ उ ऊ ओ औ आ, ये सब क्या है? ये पश्च स्वर हैं। स्वर कितने पश्च स्वर स्वर जिह्वा के आधार पर कितने तरह के होते हैं? तीन तरह के होते हैं। पहला पश्च स्वर, अग्र स्वर और मध्य स्वर, ठीक है। जीवा के मध्य भाग का यूज होगा तो उसको मध्य स्वर कहेंगे, जीवा का अग्रभाग का यूज होगा तो उसे अग्र स्वर कहेंगे। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में कौन, निम्नलिखित में से कौन अयोगवाह है? देखा, देखिए विसर्ग क्या होता है? अयोगवाह होता है। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं इसका। अयोगवाह पढ़े भी थे। अयोगवाह अनुस्वार विसर्ग को कहते हैं क्योंकि यह ना तो स्वर होता है और ना ही व्यंजन होता है। इसके दो अयोगवाह, अयोगवाह से तात्पर्य उन वर्णों को कहते हैं जो न स्वर है न व्यंजन है। स्वर्ण वर्ण का व्यंजन स्वतंत्र रूप से होता है, जैसे अ इ उ ए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इस तरह हमारा ये भी लेवल समाप्त होता है, तीसरा, ठीक है।